हेलो दोस्तों, दारूपे चर्चा यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत-बहुत-बहुत स्वागत है और आज हम अन्बॉक्स और रिव्यू करने वाले हैं, इनीशल रिव्यू करने वाले हैं, लागावलन 16, सिंगल मॉल्ट स्कॉच विस्की from the island of Isla, जो की एक स्मोकी आप लोगों के साथ में पीने वाला हूँ, लेकिन मैं इसके बारे में बहुत बढ़या बढ़या चीज सना हूँ, especially from the YouTube दुनिया, YouTube दुनिया में जो विस्की यूट्यूबर्स होते हैं, उनको विस्की ट्यूबर्स कहा जाते हैं, उनमें से कई विस्की ट्यूबर्स बोले हैं कि दे वेंचेड आउट इंटो विस्की बिकाउज विस्की, उनको दिवाना बना दिया, उसे लिए वो आए, वो भी आगे बढ़ गे हैं, उनका अभी उतना फेवरेट नहीं रहा है, बट दिसल लव इट, और दिसल लव इट रिजन वाई विस्की, तो पहले फड़ा इला, LAGOVilen Distillery, established 18-16 और फिर registered something और यहां पे नीचे लिखा है, LAGOVILLEन, आईला, single malt, scotch whisky, aged 16 years, scotch whisky, फिर बहुत नीचे यहां पे लिखा है, नो यह लिजिबल होगा की नहीं, मैं पढ़ लेता हू, लॉक वाटर, rushing over rocky falls, barley, malted over moorland peat, and slow distillation and long maturation in oak casks all help us to shape lagavulin's robust and smoky character तो वो लॉक वाटर बोल रहे हैं लॉक का मतलब क्या होता है मैं भूल गया वैली होता है यह नहीं वैली तो अपना ग्लेन होता है लॉक लेक होता है सॉरी लॉक लेक लॉक लेक का वाटर रशिंग ओवर रॉकी फॉल्स बार्ली मॉल्टेट ओवर मूर्लैंड पीट यह एक टाइप ओफ पीट होता है जो आईला मार्शी लैंड में मिलता है पीट या पीट मॉस फिर slow distillation and long maturation in oak cask ओल हल्पस तो शेप, lagavulin's, robust and smoky character फिर लिखे हैं time with quotation say the islanders takes out the fire but lives in the warmth तो यह जो 16 साल का उनका पास है ना जो अस्त्र है कि इन्होंने 16 साल तक maturation किया है उसको बढ़िया से बेच रहे हैं क्योंकि वो बोलने time takes out the fire but lives in the warmth मतलब जो थोड़ा कडवाहत होता है जो यांगर पीटिट विस्की में उसको निकाल देता है लेकिन वो जो अच्छा warmth रहता है ना वो रीटियन करता है तो वो बढ़िया से अपने आपको say artbag 10 या laphroic 10 यह सब जो 10-12 years या even less than 10 years जो जैसे किलहोमन का कुछ-कुछ विस्की है जो पीटिट विस्की है वो सब less than है इवन टालिसकर 10, Highland Park 12, Kalila 12 यह सब 10-12 में बहुत भरे हैं पड़े हैं ना पीटिट विस्की तो यह अपना 16 साल का जो अस्त्र है वो बढ़िया से बेच रहे हैं 43% ABV है ना दिस इस दे रीजन वाइ दो विस्की ट्यूबर्स जिनके बार में बता है ना वो अभी इसको इतना importance नहीं देते क्योंकि 46% is the bare minimum that they look for लेकिन यह 43% में है और भी price भी बढ़ गया है तो उसलिए they are not very happy with this product any longer having said that they still respect it a lot now मेरे लिए यह मुझे पढ़ा $80 मैं यह Chicago से खरेदा by the way I stay in the US जो लोग पहली बार मेरे चैनल पर आये हो तो मैं Chicago से खरेदा $80 sale price में था और बढ़िया price से 2024 का rate को you know consider करके $80 is around 6500 Indian rupees ठीके somewhere around that पीछे देख लेते हैं क्या लिखा है lot of writings again I'll read it out for you Laga Valin many believe that this is one of the oldest distillery sites in Scotland in 1816 local farmer and distiller John Johnston founded the first legal distillery here at Laga Valin pronounced Laga Valin after the Gaelic Lagaan Moolin the hollow where the mill is aray babare बहुत बहुत complicated meaning है the hollow where the mill is okay very interesting anyways today the four onion shaped stills at Laga Valin are neatly tucked into a white washed jumble of buildings by the sea of Ilarge pronounced I-la अच्छा वो pronunciation अच्छे से लिखते हैं I मतलब आंख लिखे हैं I-E-Y-E-Dash-L-A आई-ला तो आई-ले जो इसले लिखा लिखा लता है I-E-S-L-A-Y कुछ लोग प्रनाउंस करते हैं इसले कोई कुछ लोग प्रनाउंस करते हैं आई-ले लेकिन उसका correct pronunciation होता है आई-ला यह मुझे पहले से पता है तो मैं mostly आई-ला ही बोलता हूँ in most of my videos तो यहाँ पे उनोंने confirm कर दिया है I'm happy कि लागावलिन नहीं confirm कर दिया है तो आई-ला ठीके आई-ला क्या लिख क्या बोला था मैं White first jumble of buildings by the sea of Ilaj Rocky Southern shore guarded by the imposing ruin of Dunyvake Castle बहुत ही beautiful location होगा I hope I get to visit it मैं Scotland गया हूँ बहुत कम दिनों के लिए गया था ऐसे घूमने और तब मैं विस्की नहीं पीता था तो मुझे कोई urge नहीं था कोई distillery घूमने का लेकिन I hope I go to Scotland again फिर लिखे है There's nothing hurried about life on Ila or about dark intense lagavulin which receives the slowest distillation of any Ila malt then spends 16 years in old oak casks before being bottled pungent and potent this is the great Ila malt with richly peaty, deep, smoky flavours it has intense, long, ambrosial finish beautiful Lagavulin is the majestic Ila destination on a journey around Scotland's six malt whisky making regions the other classic malts are Glenkinci from Lowland Darwinie from Highland Kragenmore from Spaceside Talisker from Island Oban from Western Highland interesting तो ये Campbell Town नहीं लिखे हैं for some reason ये Western Highland लिखे हैं anyways let's unbox this all right इसका bottle मुझे काफी अच्छा लगता है काफी elegant काफी लग्जिरियस लगता है थोड़ा green tinge bottle आता है but it's not completely green मुझे green bottles पसंद नहीं क्योंकि उसमें विस्के का कलर बिल्कुली बदल जाता है और मुझे I like to see the brown, golden, caramel, whisky color यहां पर अलग तो लग रहा है लेकिन still I can see the brown color which is what I appreciate I really like the beige color branding out here यह वाला जो kind of oval shaped है and then the regular circular or rectangular patch out here तो मुझे बढ़िया लगता है बहुत elegant, बहुत decent and genuine and proper luxurious bottle लगता है so very nice in terms of presentation in my opinion बाकी और क्या यह सब तो सेमी लिखे हैं तो I'll skip and let's uncork it देरी क्यूं परना है nice sound alright let me pour myself a peg color बढ़िया तो है but I think यह अटिफिशल कलर है this Lagavalin Distillery is currently owned by Diageo जो arguably the most prominent company है और the most popular company है in terms of whiskey के दुनिया और वो सब अपने सब विस्की में coloring डालते हैं to bring in consistency but you know whiskey lovers और जो whiskey को passionately follow करते हैं they do not appreciate it including me also क्यूंकि natural product है क्यूं बेकर में artificial color डालते हैं okay but it looks beautiful looks beautiful चलिए नोजिंग करते है somehow इतना strong नहीं लग रहा है मुझे नोज में but I'm getting apart from the smoky and the peaty stuff I'm getting a beautiful sweetness yeah but but nose में काफी काफी light लग रहा है you know मेरे को आदद हो चुका है कि मैं 46% 50% मेरे पास जो लफ्रोईग 10 है वो भी cask strength वाला है वो 56.7% है तो शायद उसलिए मुझे इतना कड़क नहीं लग रहा है on the nose at least herbal है थोड़ा medicinal है जो लफ्रोईग में ज्यादा आता है art bag में इतना medicinal peatiness नहीं आता flavor नहीं आता लेकिन लफ्रोईग में काफी बढ़िया से आता है काफी ज्यादा आता है वो मुझे लागावलिन में भी महसूस हो रहा है या प्राइनी है seaweed kind of smell मुझे definitely आ रहा है iodine वो medicinal जैसे बोलन iodine थोड़ा bandaid वो भी थोड़ा थोड़ा आ रहा है little bit somehow मुझे थोड़ा सब मिला के थोड़ा brandy जैसा essence भी आ रहा है I don't think इसमें कोई अलग cask योज हुआ है it's only ex-bourbon cask इसका finishing और कोई cask में नहीं हुआ है I think it's a good good nose for sure अच्छे flavors आ रहे है काफी varied fragrances आ रहे है but intensity wise बहुत कम लगा है for some reason I thought और थोड़ा जादा आना तो चाहिए 43% में इतना कम नहीं आना चाहिए but I don't know अभी अभी खोला हूँ तो शायद थोड़ा फिटने में टाइम लगेगा थोड़ा पानी डाल दू तब भी अच्छा लगेगा लेकिन फॉस्स सिप में नीट पीना चाहता हूँ generally थोड़ा टाइम तो देना चाहिए जब नया बॉडल खोलते हो थोड़ा टाइम देना चाहिए बट खेर हम जल्दी जल्दी वीडियो रेकोर्डिंग करते हैं तो इतना थाइम नहीं दे पाते हैं लेकिन जब हम फॉल डीटेल रिव्यू करेंगे तो अच्छे से खुल गया होगा फॉर शॉर तो चलिए लेट्स हाब माइ फॉस्ट एवर सिप अफ लागाविलन 16 चीर्स अमिगोज बढ़ा कॉम्प्लेक्स है फुल बॉडी है बहुत सारे फ्लेवर्स आ रहे हैं काफी बार पीना पड़ेगा टू टू जॉट डाउन अल दे फ्लेवर्स लेकिन अगर जैसे में आटबेग और लफ्रोग के बारे में बात किया ना आइ थिंग इस टेस्ट प्रोफाल में यह आटबेग और लफ्रोग के बीच में आता है आटबेग में जो स्वीटनेस है वो लफ्रोग में मुझे नहीं मिलता है लेकिन लफ्रोग में जो कि यह तीनों प्रोफाइल जो है मेरे पास अभी मेरे होम बार में है तो मुझे जब भी जो मन करें वो पी पाऊंगा मैं तो इस अगुड एडिशन डेफिनेटली और अफको सिक्सीनियर्स है जो मेरा एक थीम है आपको पता ही होगा अगर आप पहले वीडियो देखियो कि मै मैं दस साल से लेके अठरा साल हर एज का अटली से एक बॉडल रखता हूं और रखने का प्लान करता हूं फ्रम पानी जलते हैं थोड़ा वो तीन परसन अलकॉहल का कमी तो महसूस हो रहा है भाई अगर अगर बाकी यूट्यूबर्स के जैसा में भी यह पहला पीटेड वि जगा हूं मुझे थोड़ा वीक लग रहा है इन दे फ्लेवर स्ट्रेंथ 43 परसन होता तो और उभर क्या था हविंग सेट डाट इसका टेक्च्चर अच्छा है माउथ फिल बहुत बढ़िया भी नहीं है लेकिन डिसेंट है और इसका फिनिश भी मुझे अच्छा लगा से तोबैको जैसे कोई सिगार पी रहा होगा थोड़ा उसका एसेंस भी आ रहा है चार कोल का भी आ रहा है प्रोपर बाबे क्यों सेटप जो होता है एस्पेशली इन दे वेस्टन वाल मतलब समझ लो सी साइड में जहां पे एक बीच में तुम बैठ हो एक रॉकी बीच में औ आग बनाए हो और थोड़ा मीट सेक रहे हो ठीक है वुसका अगर विस्की का एक फॉर्म होगा तो यह है बट जो थोड़ा स्वीटनेस है में भी अब साथ में थोड़ा एक एक आपल पीस भी खा रहे हो उसको भी मिला दो तो तो तैट काइंड ओफ कमप्राइजर्स वो स्वर्ल कर लेता हूं स्टेंथ नोजिंग का स्टेंथ बढ़ा आफ्टर एडिंग दो फॉर डॉप्स या मिठास अच्छा है आ रहा है अभी यह वेरी यूनिक वेरी यूनिक नोज थोड़ा मतलब आपल के अलावा मुझे थोड़ा पूरून भी लग रहा है सम्हाव थोड़ा मुझे यह दिला रहा है बट यह पानी चार्ट रॉप पानी रालना इधिंग बढ़िया काम दिया नोज निखर के आ रहा है अभी एनिवेश लेक मीगो फॉर्ट सिप में मुझे मैसुस हो रहा है थोड़ा स्पाइसी फिनिश है पॉसिबली ब्लैक पेपर वाइ का कॉंबिनेशन है बढ़िया है यह थर्ड सिप वाज मैं फीवरेट आफटा इडिंग दो फॉर्प्स वाटर इससे जाला पानी डालने की जरुवत नहीं है क्योंकि 43% is not a big deal for me आपको अगर चाहिए तो definitely you can add more water but I would recommend drinking it neat with few drops of water ठीक है ऐसे विस्की को पानी डालके वेरी गुड लेवल तक चला गया मिड लेवल तो नहीं बूलूगा अबोव एवरेज लेवल से वेरी गुड लेवल तक आज चुका है तो यह होता है पानी का effect कभी-कभी पानी कुछ-कुछ विस्की में ज्यादा कुछ एफेक्ट नहीं देता है मुझे especially low low 40% ABV वाले वि जैतरीन मेरा best form यह विस्की बोल रहा है कि तुम्हे मेरा best form चाहिए तो थोड़ा पानी मुझे डाल दो थोड़ा मुझे नाचने दो मेरे flavors को नाचने दो और वो आपके मूँ पे अटैक करेंगे यह ऐसा बोलता है कुछ-कुछ विस्की जो लागवलेन में यह चार विल लाके point out करूँगा बट जो सब में बोला जितने सब बोला जो सेनेरियो आपको explain क्या वही है अभी पानी डालने के बाद it's much more evolved and much more prominent जो मुझे पसंदा रहा है तो I am now really enjoying it okay तो 16 साल का है बढ़िया age profile है पैसा ज्यादा है लेकिन एक बार तो खरीद ही लो अगर खरीद विस्की के शौकीन हो और पीट विस्की को पसंद है और लागावलन शुद बी नियो हमबार ठीक है एक बार खरीद लो में जिससे एक बार खरीदा हो तो बहुत लंबे तक मेरा बॉटल चलता है अगर आप 6,000, 7,000, 8,000 रुपया खर्चा करे हो लेकिन आपको दो साल तक यह घर सब्सक्राइड दिल रहा तो मेरे बढ़ सरफ सब्सक्राइड रेक्मेंड विस्की क्राइड बीड़ अगर अपने चैनल अभी तक सब्स्राइब नहीं किए तो प्लीजरिए ask और बहुत बहुत जरूरुथраж घृट शूरुडर चानल मुझे तो पहूत है यह 40 चैन के दोस्तों के बीच और लाइक भी ठोक देना कमेंट में बताना आप यह पहले ट्राइ किये हो क्या या फिर आप ट्राइ करना चाहते हो आपका फेवरेट पीटी स्मोकी विस्की क्या है डेफिनेटी दू लेट में नो और आपी तो रेस्पॉंड बैक ओके विद आट नोट क्या है